नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोलते हैं हम आज देश में चारधारा की लगाई है एक तरफ नफरत, हिंसा, अहंकार और दूसरी तरफ महबत, भाई चारा और एक दूसरे की इज़त एक तरफ चाइना के सैनिक, पाकिस्तान के सैनिक, सालों की ट्रेनिंग लेते हैं और हमारे युवाओं को नरेंद मोदी छे महीने की ट्रेनिंग देने के बाद उनके सामने करे करने की कोशिश कर रहा है बीजेपी के लोगों को गलत फेहमी में नहीं होना चाहिए हम लोग बीजेपी से आरेसेस से नहीं डरते हम देश के लिए मरने के लिए त्यार है और हम बीजेपी को आरेसेस को यहां से हटा के इंडिया की सरकार बना कर दिखाएंगे देश में जब भी बदलाव आता है वो बिहार में तुफान शुरू होता है यहां से तुफान बाकी प्रदेशों में जाता है यह बिहार जो है देश की राजनेती का नर्फ सेंटर है यहां से ही शुरूआत होती है आज देश में विचारधारा की लगाई है एक तरफ नफरत हिंसा अहंकार और दूसरी तरफ महबब भाई चारा और एक दूसरे की इज़त जैसे मैंने यात्रा में कहा अगर आप गटबंदन को समझना चाहते हो एक लाइन में समझा जा सकता है नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोलते हैं हम इस देश में नफरत क्यों फैल रही है ये नफरत का देश नहीं है आप सब जानते हो आपके दिल में हिंदुस्तान के नागरिकों के दिल में नफरत नहीं है महबबत है प्यार है एक दुसरे का आदर है तो सवाल उठता है कि इस देश में नफरत क्यों फैल रही है भाई और बेनों नफरत का सबसे बड़ा कारण देश में अन्याए है अन्याए युवाव के खिलाफ अन्याए आप सब के खिलाफ अन्याए किसानों के खिलाफ अन्याए समाजे कन्याए आर्थे कन्याए प्रधान मंत्री जी दो तीन बड़े अरब पतियों के लिए काम करते हैं दो तीन लोगों के लिए काम करते हैं उनका सोला लाग करोर रुपिया प्रधान मंत्री ने पिछले दस सालों में माव किया है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ उन्होंने हिंदुस्तान के किसान का कितना कर्जा माफ किया हिंदुस्तान के मजदूरों का कितना कर्जा माफ किया इसलिए देश में नफरत फैल रही है 40 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में है क्यूं? क्यूंकि BJP ने छोटे वियापारियों को, किसानों को, small और medium वाले businesses को नश्ट कर दिया है एक तरफ नोट बंदी की, दूसरी तरफ G.A.S. की लाडू की नतीजा ये हुआ, जो लोग इस देश को रोजगार देते हैं छोटे बिजनस वाले, small और medium बिजनस वाले, उन सब का काम बंद हो गया जहां भी देखो, बड़े बड़े उद्योग पतियों की मोनोपली बंदी है एक उद्योग पति के हाथ में हिंदुस्तान के सारे के सारे पोर्ट, एरपोर्ट, इंफ्रस्ट्रक्चर, डिफेंस की इंडेस्ट्री, सारे की सारी नरेन्र बोधीजी ने एक उद्योग पति को पकड़ा दी आप लोगों के लिए इस देश में कुछ नहीं बचा है, मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ, इस देश में पिछरी जात के कितने लोग है? कितने अबादी है पिछरी जात की? 50% 50% दलितों के कितने अबादी है? 15% आदिवासियों के कितने अबादी है? 8% कितने बनती है बाई? कितने अबादी है? 73, 73% अब देखिए, 73% में से हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कमपनियों में उनकी मालिकों की लिस्ट निका लिए आपको एक व्यक्ति नहीं मिलेगा 73% वाला उसके बाद मीडिया के मालिकों की लिस्ट निका लिए बड़े बड़े इनके जो पत्रकार हैं उनकी लिस्ट निका लिए आपको 73% में से एक नहीं मिलने वाला है उसके बाद प्राइवेट हस्पतालों के मानिकों की लिस्ट निकालिए स्कूल और कॉलेज जो चलाते प्राइवेट स्कूल प्राइवेट कॉलेज प्राइवेट उनिवर्सिटी उनकी लिस्ट निकालिए उधर आपको 70% का कोई नहीं मिलेगा उसके बाद जो हिंदुस्तान को नपे बिरोक्राइट चलाते आई-एस वाले उनकी लिस्ट निकालिए उधर आपको तीन पिछले वर्के लोग मिलेंगे तीन दलिट मिलेंगे और एक आदिवासी मिलेगा और अगर हिंदुस्तान की सरकार सो रुपे खर्च करती है बजट में अगर सो रुपे खर्च होते है तो 73% की 6% की 6 रुपे की भागिदारी बनती है तो ये जो 73% है और उसमें अगर आप जोड़ना चाहते हो तो गरीब जेनरल कास के लोगों को भी जोड़ लो इनके लिए इस देश में कोई रास्ता नहीं बचा है पहले क्या होता था पहले पब्लिक सेक्टर होता था उसमें गरीबों को रास्ता मिलता था नोकरी मिल जाती थी सरकार में रोजगार मिल जाता था जैसे बिहार में तेजेश्वी जी ने किया जैसे चतिसगर में हमने किया करनातक में तलंगाना में हम कर रहे है मगर नरेंद्र बोधी जी ने ये सारे के सारे रास्ते बंद कर दिये सेना में आप जाते थे वहां अगनीवीर लागू कर दिया अब देखना अगनीवीर लागू किया और अगनीवीर में पहली बार इस देश में दो तरीके के शहीद होंगे एक शहीद होगा उसको शहीद का दर्जा मिलेगा उसे पेंशन मिलेगी उसे कैंटीन मिलेगी और उसे गाउं में शहर में आदर मिलेगा दूसरा शहीद होगा अगनीवीर होगा वो शहीद होगा उसे शहीद का धर्जा नहीं मिलेगा उसको पेंशन नहीं मिलेगी उसको कैंटीन नहीं मिलेगी और उसको ट्रेनिंग भी सही नहीं मिलेगी एक तरफ चाइना के सैनिक पाकिस्तान के सैनिक सालों की ट्रेनिंग लेते हैं और हमारे युवायों को नरेंद मोदी, छे महीने की ट्रेनिंग देने के बाद, उनके सामने करे करने की कोशिश कर रहा है, नतीजा आप जानते हो, मैं जादा नहीं बोलना चाहता हूँ, क्योंकि लालू जी को बोलना है, यह देखो, लालू जी को बोलना है मगर मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ बीजेपी के लोगों को गलत फेहमी में नहीं होना चाहिए हम लोग बीजेपी से रसे से नहीं डरते हमें कोई फरक नहीं पड़ता हम देश के लिए लड़ते है हम देश के लिए मरने के लिए त्यार है और हम बीजेपी को आरेसेस को यहां से हटा के इंडिया की सरकार बना कर दिखाएंगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहन